हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल के ब्यूटी सेगमेंट में। और आज मैं आपके साथ में रिव्यू करने जा रही हूँ Ponds एज मिरेकल के नाइट क्रीम का, which says कि डीप एक्शन नाइट क्रीम है। ये कंपनी दावा करती है कि इनकी ये वाली नाइट क्रीम बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है, सूदिंग है। मैंने ये क्रीम ली है फ्लिपकार्ट से एट the MRP 799 rupees. इस समय फ्लिपकार्ट पे सेल चल रही है, मे बी आपको कम प्राइस पे मिल जाए। You can check it out. आपको लोकल मार्केट में भी ये मिल जाएगी। 50 ग्राम्स का प्रोडक्ट है, कार्डबोर्ड पैकेजिंग है, इसके ऊपर से ये प्लास्टिक लगी हुई है। बहुत ही अच्छी पैकेजिंग में ये रिसीव हुआ है मुझे। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि Ponds की जो एज मिरेकल की डे क्रीम है वो उसका रिव्यू मैंने अपने चैनल पर ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। If you want you can check it out, और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी ज़रूर से डाल दूँगी। तो आइए इसको ओपन करके देख लेते हैं। अब आप सोचेंगे कि मैंने ये पहली बार मंगाया है और आपके सामने ओपन कर रही हूँ, तो मैं इसको रिव्यू कैसे कर सकती हूँ। मैं इसको रिव्यू कर सकती हूँ फ्रेंड्स, because मैंने ये लास्ट ईयर भी यूज़ किया था एंड अपने एक्सपीरियंस के लास्ट एक्सपीरियंस के बेसिस पे मैंने खुद इसको दोबारा से मंगाया है। अगर मैं दोबारा से यूज़ कर रही हूँ प्रोडक्ट, it means कि मेरे लिए ये यूज़फुल है, बेनिफिशियल है, और तभी मैं इसको अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पर आपको रिव्यू करूँगी। ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ पढ़ करके या देख करके बोल दूँगी, मैं ऐसा कुछ नहीं है। मैं इसको अपने एक्सपीरियंस के बेस पर आपको बता रही हूँ। और इसके देख लेते हैं अंदर कैसा है। और फ्रेंड, अगर मेरे video आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, वीडियोस को शेयर करें, सब कुछ करें, क्योंकि अगर आप ऐसा कुछ करेंगे तभी मुझे मोटिवेशन मिलेगा कि मैं आगे और भी इस तरीके के वीडियोस बना सकूं। इसके अंदर इस तरीके की एक बुकलेट टाइप की मिल जाती है, एक पेपर मिल जाता है, लीफलेट, जिसके अंदर इनके बहुत सारे जो हैं अलग अलग प्रोडक्ट्स की इन्होंने डिटेल दे रखी है, जिसमें डे क्रीम, नाइट क्रीम और डिफरेंट प्रोडक्ट्स की पूरी डिटेल है। इस तरीके की इनकी पैकेजिंग है। इनकी पैकेजिंग बहुत ही प्यारी सी लगती है, अच्छी सी लगती है। अगर इसको ऐसे रखें तो आप देख सकते हैं बिल्कुल ये दिए के शेप जैसी लगती है, दिवाली के दिए के जैसे इनकी शेप है। इनकी शीशे बड़ी प्यारी हैं। और जैसे कि आप शायद कैमरे में कैप्चर हो पा रहा होगा, Ponds age miracle deep action night cream. ये थोड़ा सा ब्लर हो रहा है, बहुत सही से दिख नहीं रहा है उसमें। ओके, तो मैं इसको ओपन करके दिखा देती हूँ। इसको आप लिड ओपन करेंगे तो इसके अंदर एक इस तरीके का प्लास्टिक का कैप मिल जाता है, कवर मिल जाता है, आप ढक्कन बोले जो भी बोलें उसको। इसमें इस तरीके का एक बना हुआ है जिससे आप उसको ओपन कर सकते हैं। ये अच्छा खासा टाइट होता है, ऐसा नहीं है कि एकदम वेस्ट हो आपके लिए। तो इससे क्या है कि आपकी क्रीम बाहर नहीं निकलती। अब देखिए कितनी सारा प्रोडक्ट इसके ऊपर लगा हुआ है, बट क्योंकि ये लगा हुआ था लिड, इस वजह से मेरा प्रोडक्ट बाहर नहीं निकला। आप देख सकते हैं पूरा 50 ग्राम का प्रोडक्ट मुझे रिसीव हुआ है, ऐसा नहीं है कि कहीं से कम हो या कुछ हो। ये वाइट कलर का है, इसका टेक्सचर फॉर्मुलेशन बहुत ही अच्छा है।
इसको यूज़ करने का तरीका अगर बताया जाए तो आप सभी अच्छे से अवेयर हैं, मुझे ज़्यादा कुछ बोलने की ज़रूरत है नहीं। बट डे क्रीम अगर आप यूज़ कर रहे हो और उसके साथ में अगर आप नाइट क्रीम लगाओगे तो आपको ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। और नाइट में लगाने से पहले ऑब्वियसली आपको अपना फेस पूरा क्लीन करना है कि आपको जितना भी आपने मेकअप लगा रखा है, मेकअप आपको फेस पर से अपने रिमूव कर देना है। क्लीन स्किन के ऊपर आपको ये क्रीम लगानी है एंड ओवरनाइट के लिए छोड़ देना है उसको। इसकी बहुत ही अच्छी सी माइल्ड सी फ्रेगनेंस है। फ्रेगनेंस भी कोई बहुत तेज़ नहीं है कि आपका सिर दर्द होने लगे या आपको एलर्जी हो, बहुत ही माइल्ड सी फ्रेगनेंस है। इसके रिजल्ट्स के बारे में बोलूँ तो हाँ, इसके रिजल्ट्स बहुत ही अच्छे हैं। फेस पे जितनी भी थिन स्मॉल लाइंस होती हैं या रिंकल्स आने स्टार्ट होते हैं at the time of age के साथ में, उन सब चीज़ों में इम्प्रूवमेंट नज़र आता है। एंड साथ ही साथ में जो है एक स्किन पर ग्लोइंग इफेक्ट भी आना स्टार्ट हो जाता है। तो मेरे हिसाब से तो हाँ, ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। मैं इसको सेकंड टाइम परचेज़ कर रही हूँ और आगे भी ज़रूर परचेज़ करूँगी। The only problem with these creams जो मैंने फ़ील की है, अपने एक्सपीरियंस पे बता रही हूँ कि इस तरीके की क्रीम्स जो हैं, चाहे डे क्रीम हो चाहे नाइट क्रीम हो या कोई भी क्रीम हो, वो सब जो है विंटर्स में तो बहुत ही अच्छी रहती हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छा इफेक्ट देती हैं, बहुत ही बढ़िया रहती हैं। बट समर टाइम में थोड़ी सी चिपकती हैं, चिपचिपी सी लगती हैं। ऑयली स्किन के लिए तो और ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो मैं इन टाइप की क्रीम्स को गर्मियों में कभी भी यूज़ नहीं कर पाती हूँ। जाड़ों में मैंने पिछले साल भी पूरा विंटर टाइम में इसको यूज़ किया था और अब जाड़े आने वाले हैं, हम सभी जानते हैं अक्टूबर आ चुका है, विंटर्स स्टार्ट होने को ही हैं, तो मैंने फिर से इसको परचेज़ किया है सो that मैं पूरे विंटर टाइम में इसको फिर से यूज़ करूँ और अपने स्किन पर फिर से एक बार वही ग्लोइंग इफेक्ट को देख पाऊँ। तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, मेरे video को LIKE करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ में, जिससे आप भी इस बार विंटर्स में अपने स्किन को बहुत ही ज़्यादा अच्छा ग्लोइंग इफेक्ट दे पाएँ। अपने फेस पर से जो हल्की महीन महीन सी लाइनें होती हैं उनको रिमूव करने की एक शुरुआत कर पाएँ आप भी। और अगर आपको मेरा video पसंद आता है तो प्लीज़ प्लीज़ उसको LIKE ज़रूर से करिए। और अगर किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट का रिव्यू आप देखना चाहते हैं मेरे चैनल पे तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, मैं आपके लिए उस प्रोडक्ट को भी रिव्यू ज़रूर करूँगी। तो मेरे चैनल पे बने रहिए। Thank you.